हेलो स्टूडेंट्स, ये है आपका chapter two linear equation in one variable का सेकेंड लेक्चर। आज हम लोग इस लेक्चर में सीखेंगे कि एक्सरसाइज के क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करें। लेकिन वहाँ जाने से पहले मैं चाहता हूँ कि हम एक क्विक रिवीजन कर लें जो हमने लेक्चर वन में सीखा था। तो आइए जल्दी से उसका रिवीजन एक ले लेते हैं। चैप्टर लेक्चर वन में हमने सबसे पहले ये सीखा था कि एक्सप्रेशन क्या होता है, कोई भी सेट ऑफ कैलकुलेशन। एग्जाम्पल दिया था, चाहे मैं ऐड करूं, सब्ट्रैक्ट करूं, मल्टीप्लाई, डिवाइड, कुछ भी करेंगे उसको एक्सप्रेशन बोलेंगे। अब एक्सप्रेशन मेनली दो तरह के होते हैं। पहला न्यूमेरिक एक्सप्रेशन, जैसा नाम में ही लिखा है नंबर, मतलब expression formed only with numbers, उसको बोलते हैं न्यूमेरिक एक्सप्रेशन। जैसा कि आप देख रहे हैं सब नंबर्स हैं, ठीक है। तीसरा था, सेकंड एग्जांपल था इसमें एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, मतलब वो एक्सप्रेशन जो कि एल्जेब्रा के साथ मिलके बना हो, मतलब जिसमें वेरिएबल भी हो और नंबर भी हो। देखिए two x plus three z minus forty, ठीक है। अब हमने इसके बाद सीखा था एक एक्सप्रेशन इक्वेशन कब बनेगा, जब हम उसे किसी वैल्यू से इक्वेट कर देंगे, ठीक है। एग्जाम्पल देखा हमने टू एक्स माइनस फोर, यहाँ यहाँ तक तो ये एक्सप्रेशन था, लेकिन जैसे ही हमने इसको इक्वल टू कर दिया, वैल्यू दे दी एट, ये बन गया इक्वेशन, ठीक है। इसके बाद हमने सीखा था कि एक इक्वेशन linear equation कब कहलाता है, तो आपको डेफिनेशन याद होगी, an equation whose degree is one. हर वो इक्वेशन जिसकी डिग्री वन हो उसे हम linear equation कहते हैं। अब डिग्री क्या होती है, हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल, मतलब जो भी आपके इक्वेशन में वेरिएबल होगा उसका हाईएस्ट पावर कितना होना चाहिए, वन, तभी वो क्या कहलाएगा, linear equation. इसके हमने एग्जांपल्स देखे थे, आइए दो तीन एग्जांपल भी देख लेते हैं। Two x minus seven is equal to ten, इसमें वेरिएबल क्या है एक्स, और इसकी वैल्यू क्या है डिग्री की वन, इसलिए ये क्या हो गया linear equation. थर्ड एग्जांपल देखिए, three z plus four x is equal to twenty eight, देखिए इसमें क्या है, एक वेरिएबल है और दो वेरिएबल है, इसीलिए ये क्या हो गया linear equation in two variable, जो कि हमारे चैप्टर का हिस्सा नहीं है, इसलिए इसको हमें नहीं पढ़ना है, ठीक है। अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं एक्सरसाइज 2.1, जिसका क्वेश्चन है, देखिए सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशंस। क्या कह रहा है इसमें कि आपको कुछ इक्वेशन गिवन है, नीचे दिख रही होंगे आपको, हमें इसको सॉल्व करना है। और सॉल्व करने का मतलब होता है जो भी वेरिएबल गिवन हो, A B C D X Y Z, जो भी वेरिएबल आपको इक्वेशन में गिवन हो उस वेरिएबल की वैल्यू फाइंड करना, जिसके बाद आपका इक्वेशन इक्वल टू के बाय नंबर से सेटिस्फाई हो जाए।
ठीक है, सॉल्व का मतलब क्या होता है? वेरिएबल की वैल्यू फाइंड करना। बोलो क्या होता है मेरे बात? सॉल्व का मतलब होता है वेरिएबल की वैल्यू फाइंड करना, जो भी वेरिएबल क्वेश्चन में गिवन हो। ठीक है, तो आइए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं हम। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? X minus two is equal to seven. तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारा वेरिएबल पोर्शन क्या है? X, और क्योंकि x की वैल्यू वन है डिग्री, इसलिए ये हमारा Linear equation है वन वेरिएबल का। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर है आपका अभी तक का। कोई भी इक्वेशन सॉल्व करने से पहले आपको बस एक चीज़ दिमाग में रखनी है कि वेरिएबल आपका एक साइड रहे और उसके साथ का जो भी नंबर हो, चाहे वो एडिशन में हो, सब्ट्रैक्शन में हो, मल्टीप्लाई में हो, डिवाइड में हो, उन सबको एक तरफ कर देना है। मतलब आपको क्या करना है, वेरिएबल को एक साइड रखना है और नंबर को दूसरे साइड रखना है। तो यहाँ पे देखिए हमारा वेरिएबल क्या है, x, तो x को हम ऐसे ही लिखेंगे और इस टू को हम इस साइड लेके आ जाएंगे। ठीक है, तो देखिए इस साइड लाने का मतलब है ये जो ऑलरेडी गिवन नंबर है सेवन, ये टू हमेशा इसके बाद आएगा। मतलब जो पहले से है उसे पहले लिखना है और जो भी ट्रांसफ़र होगा, जो भी इस साइड से इस साइड आएगा वो इसके बाद आएगा। ठीक है, तो टू यहाँ से ट्रांसफ़र होके इधर आ गया। अब साइन क्या लगाऊं मैं, ये माइनस है तो क्या यहाँ पे आके माइनस ही रहेगा? बोलो बोलो, माइनस इस साइड आके क्या होगा? नहीं, माइनस इस साइड आके माइनस नहीं रहेगा, वो प्लस हो जाएगा। इक्वल टू के नियम है, माइनस चेंज होता है प्लस में, ठीक है, और प्लस होता तो माइनस में होता, लेकिन यहाँ पे माइनस है तो हम माइनस की बात करेंगे। जैसे जैसे नंबर और साइन आते जाएंगे हम उसके बारे में एक्सप्लेन करेंगे। तो बस x is equal to seven plus two nine, बस इतना ही करना है, यही आपका आंसर है। अब पढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू, जो कि है y plus three is equal to ten. तो वही नियम अपन आप लोग अपनाएंगे, वेरिएबल एक साइड और नंबर एक साइड। तो यहाँ पे वेरिएबल क्या है आपका y, तो हम क्या लिखेंगे y। अब देखिए ये यहाँ पर प्लस है, अगर मैं प्लस को इस साइड भेजूंगा तो ये क्या हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट होगा। क्यों? क्योंकि मैंने भी बताया आपको माइनस इधर जाता है तो प्लस होता है, जैसा कि इस क्वेश्चन में किया था, और उसी तरह से प्लस अगर इस साइड जाता है तो वो माइनस हो जाता है। लेकिन एक चीज़ याद रखना है, जो पहले से है वो पहले ही रहेगा, मतलब टेन यहाँ पहले से है वो पहले रहेगा, ये प्लस इधर आके माइनस हो जाएगा और जो नंबर है वो यहाँ लिखेंगे। तो बस y is equal to ten में से थ्री घटाएंगे क्या आएगा, सेवन। आ गई x की y की वैल्यू, और यही हमें सॉल्व करना था, यही फाइंड करना था। ठीक है, इसी तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं। Six x is equal to twelve. अब यहाँ पे देखिए मैंने क्या बोला था, जो वेरिएबल है उसको एक साइड रखेंगे और उसके साथ वाले नंबर को दूसरे साइड रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर x, यहाँ पर सिक्स जो है x के साथ देखिए मल्टीप्लाई में है। कैसे पता चला? अगर वेरिएबल के साथ के नंबर के बीच में कोई साइन ना हो तो उसका मतलब होता है यहाँ पर ये मल्टीप्लिकेशन में है। तो एक स्टेप और लिखते हैं, ये इसका क्या मतलब है, six into x is equal to twelve. अगर कोई साइन ना हो वेरिएबल और नंबर के बीच में तो उसका मतलब होता है वो मल्टीप्लिकेशन में है। अब मल्टीप्लाई के करके हमने देख लिया, अब हमें देख क्या करना है, वेरिएबल को एक साइड रखना है और नंबर को दूसरे साइड भेज देना है। यहाँ हमारा वेरिएबल क्या है, x, तो हम क्या लिखेंगे, x is equal to, अब सिक्स जो कि यहाँ मल्टीप्लाई में है तो मल्टीप्लाई इस साइड आके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या होगा, ट्वेल्व डिवाइड बाय सिक्स। अब कट कर देंगे, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, एक्स की वैल्यू आ गई टू, हो गया सॉल्व। इसी तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या लिखा है, t upon five is equal to ten. यहाँ पे भी देखिए t जो है वो वेरिएबल है और फाइव जो नंबर है वो डिवाइड के टर्म में है, और जैसे मल्टीप्लाई इस साइड आके डिवाइड हो जाता है उसी तरह से डिवाइड इक्वल टू के इस साइड आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, वेरिएबल एक तरफ और नंबर दूसरे तरफ। तो वेरिएबल हमारा क्या है यहाँ पर, t। तो हम क्या लिखेंगे, t। अब इस फाइव को हमें इस साइड भेजना है, फाइव यहाँ पे डिवाइड में था, इस साइड आएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। और नियम वही जो पहले से है उसको पहले लिखो, तो हम पहले टेन लिखेंगे, मल्टीप्लाई बाय फाइव कर देंगे, तो हमारा t का आंसर क्या आ जाएगा, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, हो गया सॉल्व, t की ये वैल्यू हो गई। अब इसी तरह हम लोग अपने लास्ट पार्ट पे बढ़ते हैं, जो कि है हमारा question number ten, fourteen y minus eight is equal to thirteen, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, ये फोर, अब देखिए यहाँ पर फोर्टीन वाई एक टर्म है, एट आपका दूसरा टर्म है और थर्टीन तो आपका इक्वल टू के बाद लिखा है, मतलब थर्टीन हो गई वैल्यू। मैंने आपको बताया था हमें क्या करना है, वेरिएबल को एक साइड रखना है और नंबर को दूसरे साइड भेजना है। अब यहाँ पर दो नंबर है हमारे साथ, फोर्टीन भी है और एट भी है। तो फोर्टीन और y के बीच में कोई साइन नहीं, इसका मतलब क्या हो गया, ये है फोर्टीन इंटू वाई और minus eight is equal to thirteen. अब मेरे सामने डाउट ये है कि मैं पहले फोर्टीन को इधर भेजूं या एट को इधर भेजूं।
क्यों? क्योंकि हमें वेरिएबल को अकेले रखना है, भेजना तो हमें दोनों को है, 14 को ही भेजना है, 8 को ही भेजना है, लेकिन पहले किसे भेजें? तो हमेशा याद रखिएगा ये एक अलग टर्म है और 14y जॉइंट है, कंबाइंड है मल्टीप्लाई के साथ, इसलिए अगर प्लस और माइनस हो किसी भी वेरिएबल के साथ तो पहले वही जाता है दूसरे साइड, मल्टीप्लाई डिवाइड पहले नहीं करते हैं, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, वही 14y को लिखेंगे, पहले 8 को इस साइड भेजेंगे, तो जो पहले है 13 पहले से है ना वहाँ पे, तो 13 को पहले लिखूंगा मैं, और ये माइनस एट इस साइड आके क्या बन जाएगा, माइनस किस में चेंज हो जाएगा, प्लस में चेंज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 13 प्लस एट। एक बार और लिखेंगे, 14y is equal to 13 में 8 ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, 13 में 8 ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, 13 प्लस एट हो जाएगा आपका 21। अब देखिए, अब ये 14 और y मल्टीप्लाई में था, 14 को मैं अगर इस साइड भेजूंगा तो मल्टीप्लाई इधर आके क्या हो जाता है, डिवाइड, तो जो पहले से है वो पहले और वो डिवाइड बाय 14। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, सेवन टू जा फोर्टीन और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो हमारे y की वैल्यू क्या आ गई, थ्री अपॉन टू, हो गया सॉल्व। क्वेश्चन नंबर 12 पे आते हैं हम। देखिए क्या लिखा है क्वेश्चन में, x upon three plus one is equal to seven upon fifteen. तो हम लोग वही काम करेंगे, क्या करेंगे, पहले वेरिएबल को एक साइड रखेंगे और उसके साथ में जो भी नंबर होंगे उन्हें दूसरे साइड भेज देंगे, कहाँ, इक्वल टू के अपोजिट साइड। तो देखिए यहाँ पे भी दो वेरी दो नंबर है, एक x अपॉन में थ्री है और प्लस वन है। तो जैसा कि मैंने लास्ट एग्जाम लास्ट क्वेश्चन में बताया था आपको कि ये x अपॉन थ्री एक टर्म है और आपका प्लस वन दूसरा टर्म और ये आपका इक्वल टू के बाद की वैल्यू है, मतलब ये प्लस अलग है, ठीक है। तो जब भी क्वेश्चन में x का अपॉन थ्री हो या मल्टीप्लाई डिवाइड हो, उसके साथ अगर आपको प्लस या माइनस दिखे तो हम पहले इसको अपोजिट साइड भेजते हैं, इसको सॉल्व कर लेंगे, उसके बाद ये डिवाइड इधर आएगा। तो पहले हम क्या करेंगे, इस प्लस को इस साइड भेजेंगे, तो क्या लिख देंगे, जो पहले से है वो पहले रहेगा, तो सेवन अपॉन फिफ्टीन पहले रहेगा, ये प्लस वन इधर आके क्या बन जाएगा, माइनस वन। अब यहाँ देखिए इसके पास तो डिनोमिनेटर है, माइनस वन डायरेक्ट कर नहीं सकते, सेवन और माइनस वन सिक्स कर दूँ और सिक्स अपॉन फिफ्टीन आंसर लिख दूँ, ऐसा तो होगा नहीं। हम क्या करेंगे, पहले डिनोमिनेटर को सेम करेंगे, तो अगर यहाँ कुछ नहीं है तो इसको मैं अपॉन वन कर सकता हूँ, ठीक है। अब मुझे इसको फिफ्टीन बनाना है, तो फिफ्टीन बनाने के लिए क्या करूँगा मैं, इंटू फिफ्टीन नीचे, और अगर नीचे मल्टीप्लाई किया है तो मैं ऊपर भी मल्टीप्लाई करूँगा। तो क्या मिल गया हमें, x upon three is equal to, ये पहले से है, माइनस वन अपॉन फिफ्टीन। अब सॉरी वन इंटू फिफ्टीन हो जाएगा फिफ्टीन। तो अब डिनोमिनेटर क्योंकि सेम हो गया इसलिए हम न्यूमरेटर न्यूमरेटर सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो सेवन माइनस फिफ्टीन क्या आ जाएगा, ये पहले से है, इसको ऐसे ही लिखेंगे। सेवन माइनस फिफ्टीन होगा एट और साइन ऑफ ग्रेटर नंबर जो कि है माइनस, तो ये हो जाएगा माइनस एट और डिनोमिनेटर फिफ्टीन, ठीक है। तो अब क्योंकि अब हमारे पास एक एक टर्म रह गया है, इसलिए अब हम इस डिवाइड को इधर लाएंगे और डिवाइड इस साइड आके बन जाएगा मल्टीप्लाई। तो हमें x की वैल्यू क्या मिलेगी, माइनस एट अपॉन फिफ्टीन, ये थ्री इधर डिवाइड में था, इधर आके हो जाएगा into three, multiply by three. तो अब देखिए थ्री और फिफ्टीन ये कट सकते हैं, हम काट देंगे, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो हमारे x की वैल्यू क्या आ गई, माइनस एट अपॉन फाइव हो गया। बस इतना ही करना था। तो यहाँ पे आपका एक्सरसाइज 2.1 ख़त्म होता है। मैंने इसमें सिर्फ सिलेक्टेड क्वेश्चन किए हैं, बाकी के क्वेश्चन आपको करने हैं इंक्लूडिंग this questions, मतलब आपको ये क्वेश्चन भी करने हैं और बाकी के क्वेश्चन भी करने हैं और मुझे भेजना है, ठीक है।